हेलो बच्चों, force laws of motion lecture number 7। A very good morning to all of you. और ये हम बहुत ही बढ़िया एक लेक्चर लेकर आ गए। लास्ट लेक्चर में हमने आपको क्लाइमेक्स का प्रॉमिस किया था। प्रॉमिस ये था कि laws of conservation of linear momentom पढ़ाएंगे, लेकिन किसी कारणवश उस लेक्चर को हमें समाप्त करना पड़ा बच्चों। लेकिन फिर भी बहुत बढ़िया लेक्चर था बच्चों। 11 न्यूमेरिकल हमने उसमें सॉल्व किए थे। जितने लेक्चर बढ़ जाएंगे उतना आपका फायदा है बच्चों, क्योंकि लेक्चर की शुरुआत हम करते हैं कुछ जबरदस्त क्वेश्चन के साथ, ठीक है। तो वैसे ही शुरुआत इस लेक्चर में भी करेंगे और 101% इस लेक्चर में laws of conservation of linear momentom आपको मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है। इस लेक्चर में इस न्यूमेरिकल से ज्यादा ये चीज आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हर एक चीज पर दो दो तीन तीन मिनट का डिस्कशन होगा बच्चों। अच्छे से काम करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि ये कैसे काम करते हैं, ठीक है। helicopter हो गया या फिर horse cart हो गया, इसको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। horse cart को, airbag कैसे वर्क करते हैं, seat belt कैसे वर्क करते हैं, ठीक है। तो पहले पॉज करके इतनी चीजें ट्राई करो, बाकी सॉल्यूशन तो मैं हूं ही बताने के लिए, ठीक है। मैं किस लिए हूं, ओके चलो ठीक है। ये ट्रू फॉल्स सॉल्व करते हैं। If acceleration of body is zero then it must be rest. ये फॉल्स है बच्चों, फॉल्स है। एक्सेलरेशन कब जीरो होता है? जब वेलोसिटी कांस्टेंट होती है। वेलोसिटी कांस्टेंट होती है तो velocity constant means not rest ना, ठीक है ना। तो एक्सेलरेशन जीरो मतलब कांस्टेंट ऐसा नहीं होता, ये फॉल्स है। It is possible to have motion in the absence of force. अगर ये आपको चैप्टर समझा है तो ये लाइन आपको आ जाएगी। तो यही तो था ना बच्चों, गैलीलियो ने क्या कहा था कि बॉडी को मोशन में रखने के लिए, यूनिफॉर्म मोशन में रखने के लिए फोर्स लगाने की जरूरत नहीं होती। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट था गैलीलियो का, ठीक है। तो क्या कह रहा है, it is possible to have motion in the absence of force. Yes, ये ट्रू है, मोशन हम कर सकते हैं, लेकिन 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 in the absence of force हम एक्सेलरेशन नहीं ला सकते, वेलोसिटी में चेंज नहीं कर सकते। वेलोसिटी में चेंज करना मतलब मैग्नीट्यूड बदलना, डायरेक्शन बदलना या दोनों बदलना, ठीक है। लेकिन बॉडी को यूनिफॉर्म मोशन में रखने के लिए फोर्स लगाने की जरूरत नहीं। दो चीजों के लिए फोर्स की जरूरत नहीं, बॉडी को रेस्ट रखने के लिए डजंट नीड अ फोर्स, और बॉडी को यूनिफॉर्म मोशन में रखने के लिए भी फोर्स लगाने की जरूरत नहीं है। अब ये मूविंग बॉडी, एक फुटबॉल है, मैंने उसको किक किया तो वो रुक जा रहा है कुछ देर बाद। क्यों रुक रहा है? बिकॉज उस पर फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है। अगर आपने यहां से कोटा तक फ्रिक्शनलेस सरफेस बना लिया और उस पर अगर बॉल को मूव करा तो वहां तक जाएगा वो, फ्रिक्शन नहीं होगा। तो, तो रुक क्यों रहा है? बिकॉज ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है ना। तो बॉडी को यूनिफॉर्म मोशन में रखने के लिए फोर्स की जरूरत नहीं। Momentum is product of mass and speed.
False. Momentum is product of mass and velocity. Why? Because momentum is also a vector quantity. The direction of momentum is same as the direction of velocity, and according to Newton's second law, rate of change of momentum is equal to external unbalanced force and change of momentum takes place in the direction of force, in the direction of force. अब ये जो है ये हमने CBSE की एक्सरसाइज से उठाया है और ये थर्ड लॉ पे बेस्ड है, Newton's third law of motion. अब क्या कह रहा है, if a truck and car both are moving with same velocity, चलो इमेजिन कर लेंगे हम, suppose this is the truck, truck बड़ा होता है ना बच्चों, लॉजिकल चीजें आपको सोचनी होगी। This is the truck, ठीक है, ये हमारा ट्रक है, these are moving on the same road, okay, इसको टायर को टच करा देते हैं इससे, ठीक है, दिस इज ट्रक और ये हमारी कार है BMW, <laughs> ओके, ठीक है, ठीक है, माय फेवरेट कार बच्चों, लेंगे लेंगे एक दिन लेंगे, BMW भी लेंगे। चलो, तो ये ट्रक है और ये कार है, ठीक है, ये दोनों एक तरफ से मूव हो रहे हैं, ऐसे opposite, moving with same velocity v in opposite direction. तो ट्रक की वेलोसिटी अगर v है तो कार की कितनी हो जाएगी, माइनस v, अपोजिट डायरेक्शन है ना, अ, ठीक है। अ, they collide with each other, collision हुआ, आए दोनों एक दूसरे को कोलाइड हो गए फॉर वन सेकंड से, टाइम भी कितना है, सेम है। Which vehicle experience greater force, अगर आपने थर्ड लॉ अच्छे से पढ़ा है तो आपको पता होना जरूरी है, ये बॉडी वन है, ये बॉडी टू है, ये इस पर जितना फोर्स डालेगी उतना ही फोर्स ये इस पर डालेगी, ठीक है। तो ये क्या पूछ रहा है, which vehicle experience greater force, तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ए का आंसर क्या आ जाएगा, ए का आंसर आएगा both will experience same force, both same force experience, दोनों सेम फोर्स एक्सपीरियंस करेंगे। Why experience, स्पेलिंग देख लो यार, why? Because according to Newton's third law of motion every action has equal and opposite reaction. ये इस पे जितना फोर्स डालेगा उतना ही फोर्स ये इस पे डालेगा, तो both will experience same force. Which experience greater change in momentum. अब मोमेंटम क्या होता है, मोमेंटम क्या होता है देख लो बच्चों, चेंज इन मोमेंटम क्या होता है, फोर्स क्या होता है, rate of change of momentum, मतलब change of momentum divided by time. तो चेंज ऑफ मोमेंटम क्या होगा, change of momentum is equal to force into time. अब दोनों कितने टाइम के लिए कोलाइड हुए, वन सेकंड के लिए, तो दोनों के लिए टाइम कैसा है, सेम है, दोनों के लिए फोर्स कैसा है, सेम है। यहाँ पर देखा हमने मैग्नीट्यूड कैसा है, सेम है, तो फोर्स सेम और टाइम सेम, तो चेंज ऑफ मोमेंटम दोनों के लिए कैसा रहेगा, सेम रहेगा। दोनों के लिए चेंज ऑफ मोमेंटम कैसा रहेगा, सेम रहेगा। पहला क्या कह रहा है, विच एक्सपीरियंस ग्रेटर फोर्स, तो दोनों फोर्स सेम एक्सपीरियंस करेंगे। Why? Because every action has equal and opposite reaction. तो ये इस पे जितना फोर्स लगाएगा वो भी इस पे उतना ही फोर्स लगाएगा, तो दोनों का फोर्स कैसे होगा, सेम होगा। अब आती है मोमेंटम की बारी, किसका मोमेंटम ज्यादा चेंज होगा, तो फोर्स क्या होता है, rate of change of momentum. तो चेंज ऑफ मोमेंटम क्या हो गया, force into time, force into time. तो delta P is equal to F into T. अब फोर्स दोनों के लिए सेम है और टाइम ऑफ कोलिजन दोनों के लिए सेम है, तो फोर्स सेम टाइम सेम, तो दोनों के लिए चेंज ऑफ मोमेंटम भी कैसा रहेगा, सेम रहेगा। तो delta P will be same for car as well as truck. अब आ जाता है core question, which experience greater acceleration. देख लो बच्चों, थर्ड सी, अब क्या होता है, force is equal to mass into acceleration. तो acceleration is equal to force divided by mass. अब दोनों ने फोर्स तो सेम एक्सपीरियंस किया, तो फोर्स कैसा है यहाँ पर, कांस्टेंट। अगर फोर्स कांस्टेंट आ गया तो acceleration is inversely proportional to mass, acceleration is inversely proportional to mass. Mass of truck, mass of truck is greater than mass of car. अब जिसका मास ज्यादा होगा उसका एक्सेलरेशन कम होगा, इनवर्स रिलेशन है ना, एक ज्यादा दूसरा कम, एक ज्यादा दूसरा कम। तो ट्रक का मास ज्यादा है इसलिए acceleration of truck will be less than acceleration of car. इसलिए जब, अ, एक्सीडेंट होता है ट्रक और कार का तो कार हवा में उड़ के दूर चला जाती है, लेकिन ट्रक जाती है क्या? नहीं, ऐसा कभी होता है क्या? कार और ट्रक का एक्सीडेंट हो गया, कार रुक गई और ट्रक हवा में चला गया, ऐसे कभी नहीं होता। Why? Because mass of truck is very high than mass of car. तो जिसका मास कम होगा उसका एक्सेलरेशन भी ज्यादा होगा, ठीक है। तो which experience greater acceleration? Car will experience greater acceleration. Why? Because its, its mass is less, उसका मास कम होगा। Why car suffer more damage than truck? अब क्यों, क्यों नहीं सर छोटी होती है ना, ऐसे कुछ नहीं होता बच्चों। Mass of car is less, acceleration is more, उसका एक्सेलरेशन मोर होता है, कार का एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा होता है, तो वो हवा में उड़ के दूर चले जाएगी और ज्यादा दूर जाके गिरेगी, तो डैमेज किसका ज्यादा होगा? एक्सेलरेशन का। क्यों? बिकॉज उसका मास कम है, मास कम होने से एक्सेलरेशन ज्यादा हो जाएगा, एक्सेलरेशन ज्यादा होने की वजह से उसका डैमेज ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। So this is very interesting example, this is very interesting real life example which explains Newton's third law of motion, Newton's third law of motion, ठीक है। एक न्यूमेरिकल बना लेंगे बच्चों, सिंपल सा। क्या कहता है? A hammer of mass 500 gram, ग्राम नहीं चलता बच्चों अपने में, हाँ? ग्राम नहीं चलता, तो क्या करना पड़ेगा? मास है हैमर का, हैमर मतलब हथौड़ा, ओके, हथौड़ा की हथौड़ी कुछ भी ले लो, चलो 500 ग्राम। अब इसको किलोग्राम करना पड़ेगा तो इसको डिवाइड कर देंगे 1000 से, 1000 से डिवाइड कर देंगे, जीरो कैंसिल, ये जीरो कैंसिल, तो फाइव बाय टेन मतलब ये हो गया वन बाय टू मतलब zero point five, one by two मतलब जीरो पॉइंट फाइव, समझते हो ना, ऑब्वियस है ना यार। फा-, 500 ग्राम मतलब आधा किलो, आधा मतलब कितना होता है 0.5, ओके। मूविंग एट 50 मीटर पर सेकंड, तो इसका इनिशियल स्पीड कितना है 50 मीटर पर सेकंड। एक हथौड़ा है 50 मीटर पर सेकंड से हमने हैमर किया, स्ट्राइक्स अ नेल, नेल पर हैमर किया, nail stop the hammer in very short time, मतलब नेल ने हैमर को स्टॉप किया, मतलब फाइनल वेलोसिटी कितना जीरो, ऐसा मारोगे तो वो रुक जाएगा। कितने टाइम में, कितने टाइम में 0.01 सेकंड में। तो what is the force of nail on the hammer, force कितना होगा नेल का हैमर पे। अब ये फोर्स निगेटिव आएगा, क्यों निगेटिव आएगा? बिकॉज वो हैमर के फोर्स वेलोसिटी को क्या कर रहा है, अपोज कर रहा है, अपोज कर रहा है, ठीक है। तो फोर्स क्या होता है? Force is nothing but mass into acceleration, mass into what is acceleration, v minus u divided by t. Last lecture में भी बहुत सारे प्रॉब्लम किए हमने ऐसे। अ, मास, मास कितना है 0.5, 0.5 कितना होता है वन बाई टू, 0.5 को वन बाई टू भी कहेंगे, कैलकुलेशन इजी हो जाएगा। V minus u, v, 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 v कितना है 0, माइनस यू, यू कितना है 50, 50 डिवाइडेड बाय टाइम कितना है बच्चों, कहाँ गया टाइम, टाइम इज 0.01, zero point zero one. चलो ठीक है, कोई बात नहीं। क्या हो जाएगा अभी, जीरो माइनस फिफ्टी मतलब कितना, minus fifty divided by two into zero point zero one. इसको कैसा करते हैं बच्चों हम फिफ्टी पॉइंट जीरो जीरो लिख लेते हैं। अगर इसको दो से पॉइंट इधर भगाया तो ये भी दो से आगे भाग जाएगा, तो कितना बचा, minus five thousand divided by two, तो टू टू जा four five zero zero, minus two five zero zero newton. तो इतना फोर्स लगा, माइनस दो हजार पांच सौ, करेक्ट है बच्चों। और negative sign indicates that, negative sign क्या इंडिकेट करता है बच्चों, negative sign indicates that motion of hammer is opposed by nail. Nail क्या कर रहा है, हैमर के मोशन को अपोज कर रहा है, ठीक है। अब इसके बाद बच्चों, अब आता है मेन टॉपिक इस लेक्चर का। इसके बाद हमें, अ, law of conservation of momentom तो पढ़ना ही है, लेकिन ये चीजें समझना बहुत जरूरी है बच्चों। देखो लॉज ऑफ मोशन अगर आपको रियलाइज करना है, first law, second law, third law अच्छे से समझना है, तो आपको इसके ज्यादा से ज्यादा रियल लाइफ एग्जाम्पल समझने होंगे और उस पर बेस्ड आपको न्यूमेरिकल्स बनाने होंगे, ठीक है। अब समझते हैं airbag का वर्किंग, airbag, ठीक है ना। मैंने आपको जो नोट्स प्रोवाइड किए, हार्ड कॉपी जो क्लासेस के स्टूडेंट है मेरे, उसमें इसकी वर्किंग डिटेल है। मैं आपको लॉजिक पढ़ाऊंगा, लॉजिक पढ़ाऊंगा, अच्छे से समझ लो, ठीक है। क्या होता है बच्चों, airbag क्या होता है, इमेजिन करो, इमेजिन करो ये कार है, suppose this is the car, ठीक है, ये कुछ इस तरह की हमारी कार है, ठीक है। यहाँ पर ड्राइवर बैठा हुआ होता है, देख लो बच्चों अच्छे से समझो, ड्राइवर ऐसे बैठा हुआ होता है और ये क्या कर रहा है, गाड़ी को ड्राइव कर रहा है। अब होता क्या है, होता क्या है, इमेजिन करो, इमेजिन करो, दोनों चीजें समझेंगे हम, हाँ, seat belt भी समझेंगे और airbag भी समझेंगे। क्या होता है, दोनों का वर्किंग एक ही है बच्चों, अच्छे से समझो आप। इमेजिन करो ये इसको ड्राइव कर रहा है, अब कुछ हो गया एक्सीडेंट, तो एक्सीडेंट होता है बच्चों, विदाउट मतलब कितना भी आप संभल कर चला लो, आगे से कोई आके आपको डैश कर दे, एक्सीडेंट हो जाएगा। मतलब एक्सीडेंट हमेशा आपकी गलती की वजह से होगा, ऐसा कुछ होता है क्या? नहीं, आगे वाले की भी गलती हो सकती है, आपकी कुछ भी गलती नहीं हो सकती, फिर भी एक्सीडेंट हो सकता है। तो होता क्या है, होता क्या है, यहाँ पहले हम airbag का पढ़ेंगे। airbag का क्या होता है, अगर कोई चीज आके यहाँ पर हैमर हो गई, कोई चीज आके यहाँ पर हैमर हो गई, हैमर हो गई। अब ये, ये देखो बच्चों, ये कार अपनी कांस्टेंट मोशन से, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव हो रही है, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव हो रही है, ऐसा इमेजिन करेंगे, एक्सेलरेट भी हो सकती है, कांस्टेंट वेलोसिटी से वो मूव हो रही है। तो सडनली कोई आ गया यहाँ पर और गाड़ी को ब्रेक करना पड़ा, खड्डा आ गया या फिर कोई डैश, अभी जैसे हमने एग्जांपल देखा कार और ट्रक का, कोई ट्रक आके आपको डैश दे दिया, तो यहाँ पर अगर डैश बैठ गया आपको, तो आपकी जो इनर्शिया ऑफ मोशन है, इनर्शिया ऑफ मोशन है, वो क्या करेगा, इसको अपोज करेगा, कार रुक जाएगी ना, वो डैश देने की वजह से क्या कार सडनली रुक जाएगी। अब कार अगर सडनली रुक गई तो आपका जो बेस है, आपका जो बेस है that is in contact with seat और सरफेस ऑफ कार।
तो ये क्या हो जाएगा, due to inertia of rest, ये, ये क्या हो जाएगा, कार रेस्ट हो गई, कार रेस्ट होने की वजह से ये तो रेस्ट हो जाएगा, लेकिन आपका जो बॉडी का अपर पार्ट है वो स्टिल इन एयर है, अभी भी वो कहाँ पर है, एयर में है। तो due to inertia of motion, पहले वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव हो रहा था ना, due to inertia of motion वो सडनली क्या होगा, आगे चला जाएगा, वो सडनली क्या होगा, आगे चला जाएगा। अब वो सडनली आगे जाएगा तो आपका सर जाके ग्लास पे टकरा सकता है, ग्लास फूट के आप जाकर ट्रक पे टकरा सकते हो, और ट्रक पे टकराओगे ग्लास फूट जाएगा तो there will be a dangerous for you, आप मर सकते हो या आपका सर फट सकता है। तो ऐसा ना हो इसलिए ये दो अरेंजमेंट किए जाते हैं, seat belt, uh, seat belt and airbag. अब airbag क्या होता है बच्चों, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर क्या किया जाता है, एक केमिकल रखा जाता है, उसे कहते हैं sodium azide, sodium azide, azide, sodium azide. Azonium, azonium is second name of nitrogen. Azonium किसको कहा जाता है बच्चों, अजोनियम मतलब नाइट्रोजन, याद रखो केमिस्ट्री में बहुत काम आएगा। अजोनियम मतलब क्या होता है, नाइट्रोजन। सोडियम अजाइड एक कंपाउंड होता है। अब ये कोई चीज आकर यहाँ पर अगर धीरे से भी टकरा गई, मतलब एक, अ, लिमिट फिक्स होती है, अगर यहाँ पर टकरा गई तो ये सोडियम अजाइड में केमिकल चेंज होते हैं। क्या होते हैं, केमिकल चेंज, ठीक है ना, समझ रहे हो आप। सपोज डैश हो गया तो यहाँ पर सोडियम अजाइड रखा हुआ होता है, सोडियम अजाइड में केमिकल चेंज होते हैं और वो क्या करता है, non toxic, non toxic nitrogen gas produce करता है। Nitrogen gas is non toxic to human body, nitrogen gas produce करता है। अब वो जो गैस होता है वो गैस इंटर होता है, बलून्स होते हैं बच्चों, बलून्स, बलून्स जिसको airbag कहा जाता है, बलून्स होते हैं किसमें, इस, अ, इसमें होते हैं बच्चों, ये जो स्टेयरिंग होता है ना, स्टेयरिंग में होते हैं, फिर जो पीछे आदमी बैठे हुए सेम अरेंजमेंट। अब ये गाड़ी पे डिपेंड करता है आपकी गाड़ी कितने महँगे की है या फिर कौन से वर्जन की है। तो यहाँ पर ये जो सीट होती है इसके सीट के पीछे अरेंजमेंट होती है। तो क्या होता है, ये जैसे ही टकराया केमिकल चेंजेस होते हैं, सोडियम अजाइड रखा हुआ होता है वहाँ पर, और सोडियम अजाइड में केमिकल चेंजेस बहुत फास्ट होते हैं बच्चों, और non toxic nitrogen gas produce होता है, और वो गैस क्या होता है, ये बलून में इंटर होता है, और ये बलून में से क्या होता है, ऐसे airbag ऑटोमेटिक बाहर आ जाती है। तो airbag अगर बाहर आ गई तो आपका जो सर है उस पर टकरा जाएगा, ऐसे आपका सर, आप पीछे ही रहोगे, ठीक है ना, मतलब आप पीछे रहोगे, आप आगे जाओगे क्या नहीं, तो वहाँ पर डैमेज होगा क्या नहीं। तो ऐसा वर्किंग होता है किसका, airbag का, किसका, airbag का। अब seat belt का क्या वर्किंग होता है बच्चों, देखो आप सीट पर ऐसे बैठे हुए हो, सीट पर आप ऐसे बैठे हुए हो, ठीक है, तो seat belt ऐसा ऐसा एक पट्टा लगाया हुआ होता है, ऐसा बेल्ट एक लगाया हुआ होता है। इससे क्या होता है बच्चों, अगर आप सडनली रुक गए तो आपका जो बेस है, आपका बेस है वो कार के कांटेक्ट में, वो तो रुक जाएगा, लेकिन जो बॉडी का अपर पार्ट है वो due to inertia of motion आगे जाने की कोशिश करेगा। अब ये आगे जाने की कोशिश करेगा तो देख लो बच्चों, फोर्स लगेगा। फोर्स क्या होता है, force is change in momentum divided by time, rate of change of momentum divided by time. अब यहाँ पे आपको क्या करना है, फोर्स को कम करना है। फोर्स अगर ज्यादा होगा तो आपकी बॉडी आगे फेंक दी जाएगी, ऐसा आगे उड़ जाएगी ऐसा, ठीक है ना। तो आपको फोर्स कम करना है, फोर्स कम करना है तो आपको टाइम बढ़ाना होगा, क्या करना होगा, टाइम बढ़ाना होगा। मोमेंटम तो आप कंट्रोल नहीं कर सकते, टाइम आप बढ़ा सकते हो। टाइम कैसे बढ़ाओगे आप? अगर आपने यहाँ पर seat belt लगा दिया तो seat belt नहीं है, इमेजिन करो seat belt नहीं है, तो आपकी बॉडी, बॉडी कैसी हो जाएगी, सडनली ऐसे जाएगी, ऐसे जाएगी, ठीक है। अगर यहाँ पर seat belt है बच्चों तो आपकी बॉडी अब ऐसे जाएगी, कैसे जाएगी, ऐसे जाएगी, because seat belt उसको अवॉइड करेंगे ना, इलास्टिक होता है वो, तो ऐसे जाएगी बॉडी, ठीक है। तो टा-, अब ऐसे जाने में और ऐसे जाने में टाइम कैसा है बच्चों, ज्यादा लगेगा। ऐसे जाने में टाइम कैसा लगेगा, ज्यादा लगेगा। तो due to seat belt time बढ़ जाएगा, और टाइम बढ़ जाएगा तो फोर्स घट जाएगा, तो फोर्स घटने से नुकसान कम होगा बच्चों, there is less possibility of accident. तो इस तरह से airbag, airbag और seat belt काम करते हैं बच्चों, समझ गए आप। इस तरह से airbag और seat belt काम करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद पढ़ेंगे बेचारे insect की कहानी। Insect समझते हो बच्चों, ये जो विंटर होता है ना, विंटर, विंटर या फिर, अ, रेनी सीजन में थोड़ा सा अगर वाटरफॉल हो गया तो उसके बाद बहुत से insect रोड पे चले आते हैं, और जो लाइट होती है हेडलाइट, हेडलाइट पे क्या होते हैं वो अट्रैक्ट होते हैं, ओके। तो मैं शमा हूं परवाने की तरफ जाऊंगा, <laughs> ठीक है ना, ऐसा कुछ होता है बच्चों। चलो तो देख लो, insect head on collision with car. देख लो बच्चों होता क्या है, सपोज इमेजिन करो ये आपकी car है, ठीक है, car is moving on the surface of road, ठीक है, दिस इज द car, ठीक है, ब्यूटीफुल car. आप डॉक्टर बन गए, बहुत बड़े बन गए, आप car ड्राइव कर रहे हो, ठीक है। अब ये बेचारा छोटा सा insect है, बहुत छोटा सा, बहुत छोटा सा नन्ना मुन्ना सा insect है, insect है बच्चों, कितना होगा ये, टू ग्राम का, बहुत हो गया बच्चों, टू ग्राम, टू ग्राम का होगा। अब आपकी car कितनी है, हमने एग्जांपल देखे थे बच्चों, one five double double zero kilogram. अब इसको हम ग्राम में करेंगे, हम वन फाइव जीरो जीरो एक दो तीन, इतने ग्राम की आपकी car होती है। अब हुआ क्या, ये बहुत हाई स्पीड से इधर आ रहा है और आपकी car भी अच्छी खासी स्पीड से आगे जा रही है। इमेजिन करो ये आ रहा है, अ, सपोज, सपोज फिफ्टी मीटर पर सेकंड से, और ये आपकी car इतनी स्पीड नहीं होती car की, car की स्पीड है suppose ten metre per second, we are telling in metre per second ना, टेन मीटर पर सेकंड। अब हुआ क्या, ये insect आया, insect आ गया और इससे कोलाइड हो गया, बेचारा insect आया, इससे कोलाइड हो गया। तो अब दो तीन चीजें, पहली चीज, पहली चीज force experience by insect is equal to minus force experience by car, समझ रहे हो, मतलब दोनों ने फोर्स उतना ही एक्सपीरियंस किया, मतलब ये insect car पर जितना फोर्स डालेगा उसका equal and opposite force car उस पे डालेगा। अभी हम पढ़ रहे थे, ठीक है, तो दोनों का फोर्स कैसा है, सेम है। सेकंड चीज, सेकंड चीज, change in momentom of insect, change in momentom of insect is equal to change in momentom of car, ठीक है, दोनों का मैग्नीट्यूड कैसा होता है, सेम, डायरेक्शन अपोजिट होगा लेकिन मैग्नीट्यूड कैसा होगा, सेम। दोनों का फोर्स कैसा होगा, इक्वल एंड अपोजिट। मोमेंटम कैसा होगा, same, change in momentum magnitude wise कैसा होगा, सेम होगा। लेकिन, लेकिन, लेकिन जो एक्सेलरेशन होगा किसका, insect का, it is very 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 greater than acceleration of car. Why? Because, because, because Mass of car, mass of car is very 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 greater than mass of insect. समझ रहे हो? मतलब insect का मास कितना है, 2 ग्राम, और इसका देखो 150, इतना ज्यादा मास है, ठीक है। तो होता क्या है, force is equal to mass into acceleration. तो acceleration is equal to force divided by mass. तो फोर्स अगर कांस्टेंट है, दोनों का फोर्स कैसा है, मैग्नीट्यूड वाइज कांस्टेंट है, डायरेक्शन में अपोजिट है, तो acceleration is inversely proportional to mass. तो जिसका मास ज्यादा होगा उसका एक्सेलरेशन कम होगा। अब एक्सेलरेशन insect का बहुत ज्यादा है, इसका रीजन क्या है, insect का मास बहुत कम है। इसीलिए होता क्या है, जब ये छोटा सा insect बेचारा car से टकरा गया तो उड़ के वो बाजू में गिर जाएगा। तो आप जो अंदर बैठे हो, insect आपके car पे कोलाइड होने से आपको एक्सेलरेशन फील भी नहीं होता। इसका रीजन क्या होता है, आप पर फोर्स ज्यादा होता, कम होता है क्या? नहीं, जितना फोर्स आपने insect पे लगाया आप पर भी उतना ही फोर्स होता है, लेकिन जो car का मास है वो बहुत ज्यादा होने की वजह से एक्सेलरेशन insect की वजह से आपको फील नहीं होता। I hope आपको ये चीजें समझ रही है, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से बेचारा insect मारा गया, ठीक है बच्चों। तो ये इस तरह से कुछ होता है, ठीक है। तो this is the concept of Newton's third law of motion, Newton's third law of motion, every action has equal and opposite reaction. अब helicopter का बहुत जबरदस्त अरेंजमेंट होता है बच्चों। क्या होता है helicopter, देख लो बच्चों। सपोज ये कुछ है बच्चों, ठीक है, this kind of arrangement was there, ये helicopter है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है helicopter में, ऐसे फैन होते हैं बच्चों, ठीक है, फैन होते हैं। ये भी न्यूटन्स के थर्ड लॉ ऑफ मोशन पे वर्क करता है बच्चों, ठीक है। ये हमारा helicopter है, ठीक है। होता क्या है, ये फैन ऐसे बने हुए होते हैं बच्चों। ये क्या करता है, फैन क्या करता है, exert force in downward direction. Air, air को क्या करता है, एयर को प्रेस करता है, एयर को प्रेस करता है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है ना, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। अब ये शुरू में आप क्या करोगे, helicopter स्टार्ट करोगे, मतलब फैन शुरू हो जाएँगे, कर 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 ऐसे फिरने लगेंगे। वो फिरेंगे तो वो क्या करेगा, एयर को नीचे प्रेस करेगा। ये क्या हो गई एक्शन, ये क्या हो गई एक्शन। अब इस वजह से क्या होगा, जैसे रॉकेट ऊपर जा रहा था, इस वजह से क्या होगा, एयर क्या करेगी, उसको अब ऊपर पुश करेगी। Air, air exert, exerts force, force in upward direction, समझ रहे हो, air exert force in upward direction, upward direction में फोर्स एग्जर्ट करेगी, तो अपवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स एग्जर्ट करती है उसको क्या कहते हैं, lift. That force is called as lift. उस फोर्स को क्या कहते हैं, लिफ्ट। अब क्या होता है, helicopter का जो वेट है वो वर्टिकली डाउनवर्ड आएगा, एम जी, और अब ये क्या हो रहा है, वर्टिकली अपवर्ड फोर्स, ये हो रहा है लिफ्ट, ये क्या हो रहा है, लिफ्ट। तो होता क्या है, होता क्या है, जब लिफ्ट, लिफ्ट जो मतलब लिफ्ट मतलब upward force is equal to M G मतलब डाउनवर्ड फोर्स, तो ये क्या हो जाएगा, वेटलेस, वेटलेस, तो ये धीरे से ऊपर चला जाएगा। अब जैसे ही lift, lift is greater than M G, Lift is greater than M G, तो क्या हो जाएगा, आपका helicopter ऊपर चला जाएगा। तो आप जैसे जैसे उस फैन की स्पीड बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे वो क्या करेगा, एयर को नीचे पुश करेगा, एयर प्रेस करेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, वो क्या हो गई, एक्शन। अब उसको नीचे प्रेस करेगा तो एयर क्या करेगी, उसको ऊपर प्रेस करेगी, उसको कहते हैं lift, that is reaction force. Every action has equal and opposite reaction. तो ये जो रिएक्शन है इसको कहा जाता है लिफ्ट। तो helicopter का जो वेट है वो आता है वर्टिकली डाउनवर्ड और अपवर्ड डायरेक्शन में क्या आता है, लिफ्ट। तो लिफ्ट इज इक्वल टू अगर वेट हो गया तो वो वेटलेस हो गया, दोनों एक दूसरे को कैंसिल हो जाएँगे, तो helicopter ऐसा अद्धर हो जाएगा हवा में, ओके, यूनिफॉर्म स्पीड से वो मूव करेगा बिकॉज फोर्स बैलेंस हो गया, जीरो फोर्स हो गया, ठीक है, वो ऊपर आ गया। अब लिफ्ट अगर ग्रेटर हो गया तो वो क्या हो जाएगा, एक्सेलरेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक्सेलरेट, helicopter will accelerate. तो इस तरह से helicopter के मोशन को क्या किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है, और वो क्या होता है, फ्लाई होता है। एयर में क्या किया जाता है, उसको फ्लाई किया जाता है। Okay, so this is the working of helicopter. अब ये जो horse cart है बच्चों, बुल कार्ट होता है, बुल कार्ट मतलब बैलगाड़ी, बैलगाड़ी की जगह horse cart थोड़ा सा स्टैंडर्ड लगेगा। ये बहुत इंटरेस्टिंग है बच्चों, इसको थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे। अब इसमें बहुत सारा मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकता है आपका, आपको लग सकता है कि हॉर्स के वजह से कार्ट मूव होता है, हंड्रेड परसेंट गलत बच्चों, देख लो अच्छे से देखो, ड्राइंग थोड़ी खराब है हमारी, फिर भी अच्छे से ड्रॉ करने की कोशिश करूँगा मैं। इमेजिन करो this is our horse cart, ठीक है, ये हमारे चाक है कुछ इस तरह के, ठीक है, ये horse cart है हमारा, ओके, ये चाक इधर से और दूसरा चाक आगे होगा, ओके, ये इस तरह से यहाँ पर हमारा हॉर्स है, ठीक है। हॉर्स को अब हॉर्स कैसा बनाऊं, कैसा बनाऊं, चलो ठीक है बना देते हैं, ऐसे कुछ, ऐसे कुछ हॉर्स होता है बच्चों, this kind of, uh, legs of horse are there, ठीक है। अब ये मुंडी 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 डी डी डी, चलो ठीक है, दिस इज द हॉर्स, ये हमारा हॉर्स है। आँख बना देता हूँ उसकी, आँख मारे लड़की, आँख मारे, ऐसा कैसा हॉर्स है, ओके, भावनाओं को समझो, ठीक है। तो ये इसके लेग से बच्चों ये आगे जा रहा है, ठीक है। अब देखो number one, force number one, force, force number one, पहला फोर्स, पहला फोर्स क्या करेगा, ये जो हॉर्स है कार्ट को खींचेगा, okay, force, horse, horse pull the cart, okay, तो इसको क्या बोलेंगे, टेंशन, टेंशन फोर्स, क्या बोलेंगे, टेंशन फोर्स। ये हो गई action, action number one, action number one, मतलब हॉर्स क्या करेगा, इस कार्ट को इधर पुल करेगा, क्या करेगा, पुल करेगा। तो ये क्या हो गया, action number one, T action, ये tension force, action number one. अब ये हो गया पहला फोर्स, पहला फोर्स। अब देखो बच्चों कितने फोर्स एक्ट होते हैं। अब force number two, force number two, अब न्यूटन ने क्या कहा है, every action has equal and opposite reaction. तो क्या होगा, ये जो कार्ट है बच्चों, कार्ट, कार्ट में ड्राइवर भी बता देते हैं हम, चलो ये आप बैठे हुए हो यहाँ पर ऐसे। तो अब क्या होगा, अब क्या होगा, रिएक्शन फोर्स, रिएक्शन फोर्स क्या होगा, ये एक्शन हुई ना बच्चों, this is action, this is action, action number one. तो इधर रिएक्शन आ जाएगी equal and opposite T, okay, ये क्या हो जाएगी, रिएक्शन, रिएक्शन नंबर वन, ओके। तो हॉर्स ने पुल किया कार्ट को टेंशन से, टेंशन टी से, उसको कहा हमने एक्शन, उसको कहा हमने एक्शन। तो अब क्या होगा, cart, cart will produce, produce reaction, reaction, okay, cart will produce reaction, उसको क्या बोलेंगे? Reaction number one, reaction number one. तो इस वजह से वो आगे जाएगा क्या? बिल्कुल नहीं जाएगा, बिल्कुल नहीं जाएगा। अब होता क्या है बच्चों, ये होता है सरफेस, देख लो बच्चों, दिस इज द सरफेस, ये हमारा सरफेस है, ठीक है, ये सरफेस है। अब क्या होता है, इसका जो पैर होता है ना, इसका जो पैर होता है, घोड़े का पैर, हॉर्स का पैर, ये क्या करता है, ऐसे ऐसे जमीन को प्रेस करता है, जमीन पर एक्शन फोर्स डालता है। ये क्या करता है, जमीन पर एक्शन फोर्स डालता है। ओके, तो force number three, force number three, force number three, legs of horse, legs of horse, horse exert, exerts action, action on surface, surface. अब इसको फ्रिक्शन भी कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, फ्रिक्शन, क्या कहते हैं, फ्रिक्शन। तो ये क्या हो गई, एक्शन, ये क्या हो गई, एक्शन नंबर टू, दूसरी एक्शन। ओके, अब एक्शन नंबर टू, अब इसका रिएक्शन होगा, force number four, force number four. तो थर्ड फोर्स क्या होगा, हॉर्स क्या करेगा, horse will exert, horse will exert force, ये एफ थ्री, हाँ, horse will exert force on the surface, horse will exert force on the surface. So surface will exert force on the horse, इसको कहेंगे एफ ऑफ हॉर्स, इसको क्या कहेंगे, एफ ऑफ हॉर्स। तो सरफेस क्या करेगा, हॉर्स पर फोर्स डालेगा, सरफेस क्या करेगा, हॉर्स पर फोर्स डालेगा, फोर्स एफ फोर, और ये क्या है, रिएक्शन, ये क्या है, रिएक्शन है, किसका, इस फोर्स का, एफ थ्री का रिएक्शन। तो फोर्स नंबर फोर क्या हो गया, reaction force, reaction force of friction, जो फ्रिक्शन होगा ना उसके पैर में और जमीन में, उसका रिएक्शन क्या होगा, अ, फोर्स ऑफ हॉर्स, क्या होगा ये, force of horse, force of horse. अब इस फोर्स के वजह से ये हॉर्स आगे जाने की कोशिश करेगा, लेकिन ये हॉर्स किसको अटैच है, ये कार्ट को अटैच है, गाड़ी को अटैच है। अब क्या होगा, ये गाड़ी का जो टायर है, ये गाड़ी का जो टायर है, ये फोर्स डालेगी जमीन पर। ओके, वो होगा force number five, force number five, the, uh, tyre, tyre of cart, tyre of cart exert, exerts force, force on surface. जो कार्ट का टायर है वो क्या करेगा, सरफेस पर फोर्स डालेगा, सरफेस पर फोर्स डालेगा, उसको फ्रिक्शन फोर्स भी कह सकते हैं, सरफेस पर फोर्स डालेगा। तो अब सरफेस क्या करेगा, कार्ट पे फोर्स डालेगा, तो इसको क्या बोलेंगे, फोर्स ऑफ कार्ट, क्या बोलेंगे, फोर्स ऑफ कार्ट। ये क्या होगा, रिएक्शन, ये क्या होगा, रिएक्शन, क्या होगा, रिएक्शन। तो force number six, force number six, तो यहाँ पर क्या आएगा, ये जो फोर्स होगा नीचे के इधर जमीन पर जो फोर्स डालेगा ये, ये होगा एफ फाइव, ये क्या होगा, F five, force number five. अब इसका जो रिएक्शन फोर्स होगा, रिएक्शन फोर्स, Reaction force, reaction force of F5 according to Newton's law, every action has equal and opposite reaction. ये होगा F of cart, ये क्या होगा F of cart, समझ रहे हो? तो टोटल कितने फोर्स आ गए बच्चों, छह फोर्स आ गए, एक्शन रिएक्शन पेयर हुए थे, force always exist in pair. तो पहले क्या किया, हॉर्स ने कार्ट को खींचा टेंशन से, कार्ट ने हॉर्स को पीछे खींचा टेंशन से, तो ए एक्शन हो गई, ये रिएक्शन हो गई। अब हॉर्स ने क्या करा, जमीन पर फोर्स डाला, एक्शन फोर्स एफ थ्री, उसका रिएक्शन जमीन ने हॉर्स पर फोर्स डाला एफ ऑफ हॉर्स। अब एफ ऑफ हॉर्स मतलब कार्ट भी मूव होने की कोशिश करेगा, तो कार्ट का टायर क्या करेगा, जमीन पर फोर्स डालेगा, एक्शन फोर्स एफ फाइव, उसका रिएक्शन क्या होगा, फोर्स ऑफ कार्ट। अब यहां पर थ्री पॉसिबिलिटीज है, ओके, तीन केसेस पॉसिबिलिटीज है। केस वन क्या हो सकता है, F of cart is less than F of horse. अगर हॉर्स का फोर्स ज्यादा है कार्ट के फोर्स से तो होगा क्या, cart will accelerate, cart will accelerate. तो कार्ट क्या हो जाएगा, एक्सेलरेट होगा, कार्ट क्या होगा, एक्सेलरेट होगा आगे की डायरेक्शन में। Case two, case two, if, if F of cart is equal to F of horse, F of cart is equal to F of horse, तो नेट फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो। तो it will move with constant velocity, it will move with constant velocity. तो ये क्या हो जाएगा, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करेगा, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करेगा। और तीसरी सिचुएशन ये आपके बुक में दी नहीं गई है, फिर भी ये होती है, क्या हो सकता है, force of cart is greater than force of horse. Cart का फोर्स इधर होता है बच्चों, force of cart will greater than force of horse. तो हॉर्स का, कार्ट का फोर्स अगर ज्यादा होगा, कार्ट का फोर्स अगर ज्यादा होगा, हॉर्स का कम होगा, तो cart will not move, cart will not move. तो कार्ट मूव होगा क्या, नहीं होगा। ठीक है, तो पॉज करके ये सारी चीजें बहुत अच्छे से नोट कर लो। जल्दी शुरू करते हैं हम, what laws of conservation of momentum, laws of conservation of momentum और law of conservation of momentum. So this is something about जो कार्ट का है, कार्ट का है वो फोर्स किधर है, इधर की डायरेक्शन में। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से होता है। तो ये जो कार्ट का वर्किंग है बच्चों, किस वजह से हो रहा है, according to Newton third law of motion. तो एक चीज याद रखो, कार जो रास्ते पे मूव हो रही है, it is not because of force of tyre on the road, it is because of force of road on the tyre, force of road on the tyre. Road क्या कर रहा है, टायर पे फोर्स डाल रहा है, इस वजह से वो कार क्या हो रही है, आगे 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 जा रही है। ठीक है, तो हेडिंग लगाओ Conservation of Momentom. क्या हेडिंग लगाओगे आप, Conservation of Momentom. लिखो, हेडिंग लिखो, conservation of, conservation, conservation of momentum, Conservation of momentum. अब this is based on Newton second law and Newton third law. इसको प्रूव करने के लिए हम दो लॉ का यूज करेंगे, एक तो न्यूटन सेकंड लॉ, दूसरा न्यूटन थर्ड लॉ। तो Newton second law of motion क्या कहता है? The rate of change of momentum, the rate of change of momentum is directly proportional to applied external force and change in momentum takes place in the direction of force. और थर्ड लॉ क्या कहता है? Every action has equal and opposite reaction. तो action force, reaction force equal और अपोजिट होते हैं, ठीक है। तो जो conservation of momentom है ये क्या कह रहा है, अब इसका स्टेटमेंट देखेंगे फिर प्रूव करेंगे बच्चों। चलो स्टेटमेंट लिख देते हैं। स्टेटमेंट सिंपल सा है बच्चों, देखो स्टेटमेंट prooff होने के बाद स्टेटमेंट समझ आएगा आपको। Statement, if, if no external force, if no external force acting on, acting on system, system of colliding bodies, system of colliding bodies, bodies, then, then total, total momentum, total momentum of, of system, total momentum of system is conserved. Total momentum of system is conserved, ठीक है ना। अगर बाहर से सिस्टम ऑफ बॉडीज जो कोलाइड हो रही है इस पर अगर कोई फोर्स आप नहीं लगाते हो तो the total momentum of system is conserved. मतलब क्या? टोटल मोमेंटम, इसका मतलब total, that is, that is total momentum system का total momentum, total momentum before collision, total momentum before collision is equal to total momentum, total momentum after collision, total momentum after collision, total momentum before collision is equal to total momentum after collision. अब ये क्या माजरा है सर, ये क्या लगाया आपने, नया ही शुरू कर दिया बीच में से ही, ठीक है। तो इसके proof के बाद आपको सारी चीजें समझ आएगी। तो पहले ये समझाओ सर proof क्या करना है, ठीक है। देख लो, इसके लिए आपको एक सिस्टम समझनी होगी, एक सिस्टम समझनी होगी बच्चों। सिस्टम क्या है, इमेजिन करो हमने दो बॉडीज ले ली, क्या ले ली हमने, दो बॉडीज, ठीक है। इमेजिन करो ये दो बॉडीज है, ये बॉडी है हमारी A and this is body B, ठीक है, ये बॉडी बी। अब इसका मास कितना है, एम ए, इसका मास कितना है, एम बी, ठीक है। अब ये जो है this is moving with initial velocity U A, this is moving with initial velocity U B. Suppose they are moving along a straight line, imagine कर लो they are moving along a straight line, ठीक है ना। तो ये सिचुएशन कब की हो गई, बिफोर collision. क्या हो गया, बिफोर collision. क्या हो गया, बिफोर collision. क्या हो गया, बिफोर collision, ठीक है। अब क्या हुआ, इफ, इफ, ठीक है, इफ, इफ क्या, if U A is greater than U B, क्या हो गया? If U A is greater than U B, imagine करो ना, समझो कि यू ए ज्यादा है यू बी से, तो क्या हो जाएगा, ये स्पीड ज्यादा हो जाएगी, ये स्पीड ज्यादा हो जाएगी और ये कम हो जाएगी, तो ये जाके इस पे कोलाइड हो जाएगा। तो कोलाइड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये जाएगा इस पे कोलाइड होगा। तो कोलाइड collision के बीच में क्या होता है, देखो ये बॉडी ए है, ये बॉडी बी है, ये बॉडी जाकर इस पर कोलाइड हो गई, ठीक है। तो ये बॉडी जाकर इस पे कोलाइड हुई, मतलब ये बॉडी ने इस पर फोर्स डाला, उस फोर्स को कहते हैं F B A, force on body B due to A. तो ये क्या हो गया, एक्शन। क्या हो गया, action. Every action has equal and opposite reaction. तो ये भी इस पे फोर्स डालेगा, ये फोर्स कितना होगा, F A B, force on A due to B. तो यहाँ पर क्या हो गया, दोनों का collision हो गया। इस, इस डायग्राम को कहेंगे ड्यूरिंग collision. इसको क्या कहेंगे बच्चों, ड्यूरिंग collision. क्या कहेंगे, ड्यूरिंग collision. तो ड्यूरिंग collision क्या होगा, एक बॉडी दूसरे बॉडी पर फोर्स डालेगी तो दूसरी बॉडी पहले बॉडी पर फोर्स डालेगी, according to Newton's third law, Newton's third law. तो क्या हो गया यहाँ पर, F B A, F B A क्या है, force on body B due to A, force, force on B due to A, समझ रहे हो, on B due to A. और एफ ए बी क्या है, एफ ए बी क्या है, force, force on A due to B, due to B, समझ रहे हो, force on A due to B. अब दोनों पर फोर्स एक्ट हुआ, दोनों पर फोर्स एक्ट हुआ for time T. Suppose time of collision कितना है, टी, टी कितना है, time of collision, time of collision. अब collision होने के बाद, collision होने के बाद ये बॉडी ए है, ये बॉडी बी है, ये दोनों ऐसे चल रहे हैं, ये जोर से आई ऐसे टकराई, ये आगे चले गई, फिर ये आगे चले गई, ठीक है ना, ये दोनों का collision होगा। तो after collision, after collision, after collision, collision के बाद, collision के बाद, अब collision से मास तो चेंज नहीं होगा, हम अज्यूम कर रहे हैं कि collision इतना फास्ट नहीं हुआ कि बॉडी ब्रेक हो जाए, ठीक है। तो क्या हो गया, collision के बाद still they are moving along a straight line, okay. तो ये जो बॉडी है हमारी, हम्म, क्या ये इस बॉडी का नाम क्या था, बी, तो बी बॉडी जो है अब इसकी फाइनल वेलोसिटी हो गई वी बी, और ये जो बॉडी है हमारे ए, इसकी फाइनल वेलोसिटी हो गई वी ए। ये बॉडी ए है, इसका मास क्या रह गया एम ए, इसका मास क्या रह गया एम बी, मास क्या रह गया एम बी। अब हमें proof क्या करना है कि total initial momentum before collision is equal to total final momentum after collision. तो मोमेंटम बिफोर collision क्या होगा, अब, अब बिफोर collision दो बॉडीज है, एक बॉडी दूसरी बॉडी, तो पहले बॉडी का मोमेंटम कितना होगा, M A U A, M A U A पहले बॉडी का मोमेंटम, दूसरे बॉडी का momentum M B U B, M B U B. तो सिस्टम में दोनों बॉडी है ना, तो टोटल मोमेंटम बिफोर collision कितना आ जाएगा, M A U A plus M B U B is equal to total final momentum. अब collision के बाद वेलोसिटी चेंज हो गई, यू ए की हो गई वी ए, यू बी की हो गई वी बी, यू मतलब इनिशियल वेलोसिटी, ए मतलब ए की, वी मतलब फाइनल वेलोसिटी, बी मतलब बी की। तो फाइनल मोमेंटम क्या हो गया, M A V A, plus M B V B, ठीक है। मोमेंटम क्या होता है? Momentum is product of mass and velocity. तो collision के पहले मासेस दो है हमारे, एम ए एम बी, तो इसका मोमेंटम कितना हो गया? मास इंटू वेलोसिटी। इसका मोमेंटम कितना हो गया? मास इंटू वेलोसिटी। सिस्टम का कितना हो गया? दोनों का एडिशन। तो ये क्या हो गया? टोटल मोमेंटम बिफोर collision. ये क्या हो गया? Total momentum before collision. तो collision के बाद क्या हुआ? इसकी वेलोसिटी वी ए हो गई, इसकी वेलोसिटी वी बी हो गई, इसका मास कितना है? एम ए, इसका मास कितना है? एम बी। तो आफ्टर collision क्या हो गया? M A V A plus M B V B. तो total momentum M A V A plus M A M B V B. तो हमें ये prooff करना है और इसको ही क्या कहते हैं? This is called as conservation of momentum, conservation of momentum, conservation of linear momentum. तो होता क्या है बेसिकली, अगर बॉडी पे अब बाहर से कोई फोर्स एक्ट हो रहा है क्या? नहीं, एक बॉडी आ रही है, इस पे कोलाइड हो रही है, collision हुआ, collision के टाइम क्या हो रहा है? ये इस पे फोर्स डाल रहा है, ये इस पे फोर्स डाल रहा है, दोनों फोर्स कैसे? इक्वल एंड अपोजिट। और उसके बाद क्या हो रहा है? दोनों की वेलोसिटी चेंज हो गई, ठीक है ना। तो if no external force acting on the system, अगर बाहर से कोई फोर्स इस पे एक्ट नहीं हो रहा है, अब आप कहोगे ग्रेविटी है, ये सारी चीजें हमें निग्लेक्ट करनी है of the system colliding body, then total momentum of system remains constant. मतलब total momentum before collision is equal to total momentum after collision, ठीक है। चलो <clears throat> अब इसको करते हैं हम proof. इसको क्या करते हैं हम? Proof. सिंपल सा proof है बच्चों। देखो यहां से हम क्या लिख सकते हैं, F A B is equal to F B A, और वेक्टर ले लेंगे, वेक्टर ले लेंगे तो यहां पर माइनस आ जाएगा, according to Newton third law, according to, according to NLM, Newton's law of motion number 3। NLM मतलब Newton's laws of motion 3। मतलब एक बॉडी ने अगर दूसरे बॉडी पे फोर्स एफ डाला तो दूसरे बॉडी ने पहले बॉडी पे फोर्स कितना डाला? माइनस एफ। तो एफ ए बी क्या है? Force on body A due to B. F B A क्या है? Force on body B due to A. तो देखो अब इसको हम लिखेंगे, but according to Newton second law, according to, according to NLM, Newton's laws of motion 2, force is equal to mass into acceleration. Agree? Force is equal to mass into acceleration. अब अच्छे से समझो, हाँ। देखो तो हमें क्या करना है, फोर्स के जगह मास इंटू एक्सेलरेशन रखना है। तो is equal to का is equal to, ये माइनस का माइनस, ब्रैकेट में अच्छे से देखो बच्चों, ब्रैकेट में एफ बी ए का मीनिंग क्या है? Force on body B, force on body B due to A. तो किस पे फोर्स है? बॉडी बी पे। किस पे फोर्स है? बॉडी बी पे। तो बी का अगर फोर्स निकालना है तो उसका ही मास लेना पड़ेगा, mass of B, mass of B into acceleration of B, समझ रहे हो? Mass of B into acceleration of B. किस पे फोर्स है? बॉडी बी पे। किस पे फोर्स है? बॉडी बी पे। तो मास किसका? बी का। एक्सेलरेशन किसका? बी का। सिंपल। अब ये F A B, F A B क्या है? Force on A due to B, force on A due to B. किस पे फोर्स है? ए पे, ए पे। तो मास किसका लेना पड़ेगा? ए का। मास किसका लेना पड़ेगा? ए का। और एक्सेलरेशन भी किसका लेना पड़ेगा? ए का। एक्सेलरेशन भी किसका लेना पड़ेगा? ए का। ठीक है। तो अब mass of A, mass of A, अब एक्सेलरेशन ए का कैसा हो गया?
V A minus U A divided by T. दोनों का टाइम कोलिजन का कैसा है, सेम है। ए का फाइनल वेलोसिटी कितना है, वी ए, इनिशियल वेलोसिटी कितना है, यू ए। तो वेलोसिटी यू ए से क्या बनी, वी ए बनी, तो V minus U divided by T is equals to, ये माइनस का माइनस, एम बी का M B, acceleration of B, B का एक्सेलरेशन, तो बी का एक्सेलरेशन देखो, बी की initial velocity U B, final velocity V B, तो क्या होगा, V B minus U B divided by T, divided by T. क्या हो जाएगा, this time will cancel with this time, simple, because time of collision तो दोनों के लिए सेम रहेगा ना। अब मल्टीप्लाई करो, क्या हो जाएगा, M A V A, M A V A minus M A U A, M A U A is equal to, ये माइनस को बाहर ही रहने दो, in bracket M B V B, M B V B minus M B U B, M B U B. अब क्या करो, माइनस से अंदर मल्टीप्लाई करो, माइनस से अगर अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, plus minus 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 plus, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, M A V A minus M A U A is equal to, ये क्या हो जाएगा, minus M B V B plus M B U B, ठीक है। अब क्या करो, ये जो माइनस वाला है, ये माइनस वाला इधर भेज दो, प्लस हो जाएगा, और ये प्लस, ये माइनस वाला इधर लेके आ जाओ, प्लस हो जाएगा। दैट्स इट, आपका proof मिल गया। तो क्या हो जाएगा, ये देखो यहाँ पर जगह है क्या, देख लेता हूं मैं एक मिनट, है नो प्रॉब्लम। चलो, तो ये क्या है, एम ए वी ए, देख लो बच्चों, M A V A, M A V A, ये लेकर आ गए हम इधर, तो क्या हो गया, M B V B, M B V B is equals to, ये क्या है, इसको इधर लेके चले गए ना, M A U A, M A U A plus plus क्या बन गया, M B U B, M B U B, ठीक है। इसको ही अगर आप रिवर्स लिख दोगे, मतलब इसको पहले और इसको बाद में, तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा, देख लो, M A U A plus M B U B is equal to M A V A plus M B V B, मतलब total momentum before collision is equal to total momentum after collision, ठीक है। तो इस तरह से होता है बच्चों। तो इसमें हमने बेसिकली यूज क्या किया, हमने दो लॉ यूज किए, एक तो Newton second law of motion और दूसरा Newton third law of motion. तो इस तरह से ये, अ, जो law of conservation of momentom होता है, इसमें हम दो लॉ यूज करते हैं, Newton second law of motion और Newton first law of motion, ठीक है बच्चों। एकदम सिंपल था, देखो हाँ, फिर से बताता हूं मैं क्या होता है। जब ये दो बॉडीज कोलाइड होते हैं, अब इसकी स्पीड ज्यादा थी इसलिए जाके ये कोलाइड होगा, तो कोलाइड होते हैं तो ये इस पे फोर्स डालता है एफ बी ए। तो याद कैसा रखने का, इस पर एक्ट हो रहा है इसके वजह से, इस पर एक्ट हो रहा है इसके वजह से, तो एफ बी ए मतलब क्या है, force on B, on B due to A, force on B due to A, force on A due to B, force on A due to B. अभी A B is equal to minus B confirm है। अब देख लो बी ए मतलब क्या है, force on B, B, force on B, तो मास किसका लोगे, बी का, एक्सेलरेशन किसका लोगे, बी का, तो एक्सेलरेशन बी का कैसे फाइंड आउट करोगे, बी की वेलोसिटी पहले क्या थी, बी की वेलोसिटी थी यू बी, हुई क्या वी बी, तो V B minus U B divided by T.
अब एफ ए बी मतलब force on A, force on A due to B, A का फोर्स मतलब मास ए का, एक्सेलरेशन ए का। तो एक्सेलरेशन कैसे फाइंड आउट करोगे? ए की वेलोसिटी क्या थी? यू ई, यू ए बन गई क्या? वी ए, तो velocity V A minus U A divided by T, तो this T we cancel with this T, और इसको हमने सिंपली सॉल्व किया, माइनस प्लस एडजस्ट किया, तो ये स्टेटमेंट आ गया and this is nothing but law of conservation of momentum. ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर इस लेक्चर को करते हैं समाप्त। जल्दी मिलेंगे लेक्चर नंबर 8 में। तो हम इसे इसके बेसिकली कितने लेक्चर बनाएंगे बच्चों? 9। ठीक है, यहाँ पर तो चैप्टर फिनिश होगा, लेकिन और 2 लेक्चर बनाएंगे। नेक्स्ट लेक्चर में इस पे बढ़िया बढ़िया, अ, न्यूमेरिकल करेंगे, ओके, बेस्ड ऑन डिजिट, और उसके बाद कुछ बढ़िया से एग्जाम्पल। ठीक है, तो तब तक पढ़ाई करते रहे। ऑल द वेरी बेस्ट।